अस्सलामुअलैकुम। आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है lysosome. Lysosome eukaryotic cell के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेली है विद वेरियस इंपॉर्टेंट फंक्शंस। इसका मेन फंक्शन क्या होता है? चीज़ों को डाइजेस्ट करना, सेल के अंदर जितनी चीज़ें उनको डाइजेस्ट करना, उनकी ब्रेक डाउन करना, उनकी स्प्लिटिंग करना। Lysosome को फर्स्ट टाइम डिस्कवर किया था डिड्यूव नामी साइंटिस्ट ने 1949 के अंदर। ये आपने एमसीक्यूज़ के लिए याद रखना है। Lysosome का मतलब होता है लाइसो, लाइसिस से निकला है, जिसका मतलब होता है स्प्लिटिंग या ब्रेक डाउन या डाइजेशन, जबकि सोम जो है वो सोमा से निकला है, जिसका मतलब होता है बॉडी। यानी ये एक ऐसी बॉडी है, एक ऐसी स्ट्रक्चर है जिसका काम क्या है, चीज़ों की स्प्लिटिंग करना, ब्रेक डाउन करना, चीज़ों को डाइजेस्ट करना। अब हम देखते हैं कि lysosome ओरिजिनेट कैसे होता है सेल के अंदर। आपको पता है न्यूक्लियस के साथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अटैच होता है, यहाँ पर मैंने ड्रा करके रखा है। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम क्या होता है, प्रोटीन और लिपिड की सिंथेसिस करना। तो, तो lysosome की जो मेम्ब्रेन है, जो उसकी आउटर मेम्ब्रेन है, और उसके जो enzymes हैं जो उसको स्प्लिटिंग में, जो चीज़ों की स्प्लिटिंग में हेल्पफुल होते हैं, वो कौन बनाता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ठीक है, उनकी सिंथेसिस कहाँ पर होती है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होती है। लेकिन आपको पता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से रॉ मटेरियल निकलते हैं, वो फंक्शनल नहीं होते। तो उन चीज़ों को फंक्शनल कौन बनाती है? एक और स्ट्रक्चर है जिसको golgi apparatus कहा जाता है। तो वो वेसिकल सिस फेस से एंटर होते हैं, गोल्जी बॉडी वाली स्ट्रक्चर में एंटर होंगे और यहाँ से मॉडिफाई होके निकलेंगे। इसी तरह lysosome के जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी golgi apparatus में एंटर होंगे और यहाँ से एक मॉडिफाइड lysosome निकलेगा। अब ये lysosome cell के अंदर फंक्शनल काम परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, lysosome के अंदर हम कहते हैं enzymes होते हैं। कौन से एंजाइम होते हैं? Hydrolytic एंजाइम होते हैं। Hydrolytic एंजाइम मैं आपको बताऊं, हाइड्रो नाम से ज़ाहिर है, ठीक है, और लिटिक मीन ब्रेक डाउन करना, ठीक है। तो ये एंजाइम ऐसे होते हैं जो वाटर को यूज़ करके चीज़ों की लाइसिस करते हैं। हाइड्रोलाइसिस अगर आपने नाम सुना होगा, एक रिएक्शन है कंडेंसेशन और हाइड्रोलाइसिस, ये हम आगे डिटेल से पढ़ेंगे भी, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। हाइड्रोला-, हाइड्रोलाइसिस एक ऐसा फिनोमेना है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें लार्जर मालिक्यूल स्मॉलर में स्प्लिट होते हैं by the use of water, इसलिए हाइड्रोलाइसिस कहा जाता है। Hydro mean water, lysis mean break down, ठीक है। तो इसके अंदर कौन से enzymes होते हैं? Hydrolytic enzymes होते हैं। लेकिन इन, इन एंजाइम की एक ख़ास बात है कि ये acidic environment में बेस्ट फंक्शन परफॉर्म करते हैं। आपको पता है कोई भी एंजाइम हो तो उसके लिए पीएच एक क्रिटिकल वैल्यू है, यानी एक स्पेसिफिक पीएच में वो एंजाइम पर फंक्शन परफॉर्म करता है।
इसी तरह lysosome के अंदर के जो hydrolytic enzyme हैं वो एसिडिक पीएच में बेस्ट फंक्शन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। इसलिए हम कह सकते हैं कि हाइड्रोलिटिक जो एंजाइम है वो एसिडिक एनवायरनमेंट में बेस्ट फंक्शन परफॉर्म करते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि सेल के जो अंदर का जो साइटोसोल होता है उसकी एनवायरनमेंट, उसकी पीएच जो है वो न्यूट्रल होती है, नियर न्यूट्रल होती है, ठीक है। इसलिए अगर ये lysosome थोड़ा सा लीक आउट हो जाए तो इसके एंजाइम जो बाहर जाएंगे तो सेल को ज़्यादा नुकसान नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि सेल की बाहर की जो पीएच है वो न्यूट्रल है, जिसकी वजह से ये एंजाइम जो हैं सही फंक्शन परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर ये बॉडी फुली तौर पर rupture हो जाती है तो इसकी एसिडिक एनवायरनमेंट भी रिलीज़ हो जाएगी सेल के अंदर, है ना, और क्या होगा फिर सेल को डिस्टर्ब कर देगी, पूरे सेल को डिस्ट्रॉय कर देंगे। इसी नेचर की वजह से lysosome को lysosome को suicide bags भी कहा जाता है। यानी अगर ये rupture हो जाएं सेल के अंदर तो ये पूरे के पूरे सेल को खा जाते हैं, डाइजेस्ट कर जाते हैं। एनीवे, कंपोजिशन की तरफ चलते हैं। तो lysosome protein, lipid और एंजाइम का कंपोजिशन होता है। एंजाइम्स कौन से होते हैं? Hydrolytic enzyme यानी hydrolases होते हैं। ये तो आगे इसकी structure और इसके अंदर enzymes होते हैं और कैसे होते हैं और कैसे लीक आउट हो तो क्या क्या होता है। अब हम चलते हैं इसके फंक्शन की तरफ, ठीक है। फंक्शन में सबसे जो मेन फंक्शन है, पहला फंक्शन है, वो है कि lysosome intracellular digestion carry out करते हैं। Intracellular digestion का क्या मतलब है? Intracellular का मतलब होता है सेल के अंदर की जो डाइजेशन है वो कौन कर रहा है? Lysosome कर रहा है। आपको पता है बहुत सारे eukaryotic cell ऐसे हैं जो यूनिसेलुलर हैं, ठीक है, सिंगल सेल बेस्ड हैं, जैसा कि एमीबा। अब एमीबा जो है ये फूड पार्टिकल बाहर से इंगल्फ करता है by the process of phagocytosis. Phagocytosis एक प्रोसेस है, ये हम प्रीवियसली पढ़ भी चुके हैं, जिसमें एक सेल जो है दूसरी चीज़ों को इंगल्फ कर देता है, खा जाता है, ठीक है। अब ये फूड पार्टिकल इंजेस्ट हो गया, suppose this is the food particle, blue colour में आपको नज़र आ रहा होगा, ये इंगल्फ हुआ, सेल के अंदर गया, तो ये lysosome की बॉडी है, तो lysosome इसके साथ फूड पार्टिकल के साथ अटैच हो जाएगा और फूड पार्टिकल के जो लार्जर मालिक्यूल हैं उनको हाइड्रोलाइज करके छोटे छोटे मोनोमर्स में कन्वर्ट कर देगा। अब ये मोनोमर्स सेल के यूज़ के काबिल हैं, सेल इनसे एनर्जी ओरिजिनेट कर सकता है। ह्यूमन के अंदर भी फैगोसाइटोसिस का प्रोसेस होता है। जो मैक्रोफेजेस होते हैं, जो वाइट ब्लड सेल की एक स्पेसिफिक टाइप है, वो फैगोसाइटोसिस का फंक्शन परफॉर्म करते हैं, बैक्टीरिया और वायरसेस को इंगल्फ करते हैं और फिर lysosome उनके साथ अटैच होकर उनकी ब्रेक डाउन कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है autophagy. ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, फैगी का मतलब होता है ईटिंग। Self eating एक प्रोसेस है, ठीक है, जिसके ज़रिए Lysosome क्या करता है, डैमेज और वॉर्न आउट ऑर्गेनलीज जो है ना उनकी ईटिंग करता है। यानी सेल के अंदर जो है ऐसे ऑर्गेनलीज होते हैं जो वर्क लेस हो जाते हैं, जिनका कोई फंक्शन नहीं रहता, पुराने जैसे कि कोई माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडीज़, अब ये फंक्शन लेस हैं तो ये सेल के अंदर गार्बेज बन जाते हैं। तो इस गार्बेज को ईट कौन कर रहा है, lysosome, ठीक है। उसको अपनी मेम्ब्रेन के अंदर लेता है और वहाँ से सारे एंजाइम सिक्रीट करके उसको डाइजेस्ट करके सेल के अंदर दोबारा रीयूज़ के लिए सेंड कर देता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। थर्ड इंपॉर्टेंट फंक्शन है डिस्ट्रक्शन ऑफ एज सेल्स, ठीक है। ऐसे सेल जो बहुत पुराने हो चुके हैं, फंक्शन लेस हो चुके हैं, तो ये उन सेल के अंदर rupture हो जाते हैं, जहाँ पर हमने पढ़ा था सुसाइड बैग्स इनको कहा जाता है। तो ये rupture हो जाते हैं, अपना सारे एंजाइम सिक्रीट कर देते हैं, तो उन वो एंजाइम क्या करते हैं, पूरे के पूरे सेल को खा जाते हैं। तो ऐसे ओल्ड सेल्स जो हैं उनके अंदर ये rupture होकर ओल्ड सेल्स को खाते हैं, जो कि एक बेनिफिशियल प्रोसेस है। नेक्स्ट फंक्शन है help in developmental stages. Developmental stages उन स्टेजेस को बोलते हैं जब कोई चीज़ ग्रोथ कर रही हो, ठीक है, उसके अंदर चेंजेस आ रही हों। तो बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर, सपोज फ्रॉग के अंदर जब मेटामॉर्फोसिस के ज़रिए हम देखते हैं कि फ्रॉग की जो tadpole होते हैं, जो बच्चे होते हैं, उनकी टेल्स होती हैं, ठीक है। जब वो बड़े हो जाते हैं तो वो टेल जो है वो गायब हो जाती है, डिजनरेट हो जाती है। तो उस टेल को, उस दुम को डिजनरेट कौन कर रहा है, lysosome कर रहा है, ठीक है। उन उस टेल के जो सेल हैं उनको खा रहा है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, hopefully you can understand. Next हम देखते हैं कि lysosome से रिलेटेड कुछ डिजीज़ेज़ भी होती हैं, यानी lysosome अगर माल फंक्शन है, ठीक से फंक्शन नहीं कर रहा, तो कुछ डिजीज़ेज़ भी ओरिजिनेट होती हैं। उनमें एक डिजीज़ है Tay-Sachs disease या टाई सैक डिजीज़ इसको कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि brain cell के अंदर लिपिड की accumulation हो जाती है, जिसकी वजह से mental retardation occur होती है। आपको पता है lysosome का काम क्या है, digestion करना। तो lysosome के अंदर कुछ ऐसे enzymes भी होते हैं जो लिपिड की digestion करते हैं, लिपिड को स्मॉल मालिक्यूल्स में कन्वर्ट करते हैं ताकि वो एनर्जी के लिए यूज़ हो सकें। तो अगर lysosome के अंदर लिपिड के एंजाइम एक्टिव नहीं हैं या प्रेजेंट नहीं हैं तो क्या होगा, लिपिड एक्युमुलेट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, जमा होना शुरू हो जाएगा। और अगर ये brain cell में ज़्यादा जमा हो जाता है, ज़्यादा एक्युमुलेट हो जाते हैं, तो brain cell normal function perform नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग बैड होता है। तो accumulation of lipid exactly the bad thing, तो क्या होता है, उससे एक डिजीज़ जनरेट होती है जिसका नाम है Tay-Sachs disease, और इस डिजीज़ में मेंटली तौर पर बंदा रिटार्डेड होता है। होपफुली आपको मेरा ये लेक्चर समझ में आया होगा। इस लेक्चर को एक क्विकली रिव्यू कर देते हैं। Lysosome का हमने कहा क्या मतलब होता है, स्प्लिटिंग बॉडी होता है। ये ओरिजिनेट कैसे होता है, with the help of endoplasmic reticulum and golgi bodies की वजह से ये lysosome बनता है, और इसके अंदर enzymes होते हैं जो चीज़ों को डाइजेस्ट करते हैं। इसकी कंपोजिशन हमने देखी, प्रोटीन, लिपिड और एंजाइम का कम्बिनेशन है, और इसको suicide bag भी कहा जाता है क्योंकि सेल के अंदर अगर ये rupture हो जाए तो पूरे सेल को खा जाता है। फिर इसके हमने फंक्शन देखे कि intracellular digestion करता है, चीज़ों को, सेल के अंदर जो चीज़ें होती हैं उनको डाइजेस्ट करता है, खाता है। autophagy का एक फंक्शन है, यानी सेल के जो वॉर्न आउट काम न करने वाले ऑर्गेनेली हैं उनको क्लीन करता है। एज सेल को डिस्ट्रॉय करता है, यानी जो सेल पुराने हो चुके हैं, काम के काबिल नहीं हैं, तो उनको डिस्ट्रॉय करता है। और डेवलपमेंटल स्टेजेस में tadpole की degeneration वगैरह वाले फंक्शन भी lysosome करता है। होपफुली आपको मेरा ये लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।